रहीम के दोहों में रहीम जी ने हमें प्रेम की नाजुकता के बारे में बताया। प्रथम पद में वह कहते हैं कि प्रेम का बंधन किसी नाजुक धागे की तरह होता है और हमें हमेशा अपने प्रेम के बंधन को संभाल करके रखना चाहिए। यदि प्रेम का धागा टूट जाता है तो उसे जोड़ना बेहद मुश्किल होता है और अगर हम इसे जोड़ भी लें तो फिर एक गांठ सी पड़ जाती है। दूसरे पद में वह कहते हैं कि जिसके बारे में हम सभी जानते हैं, हमें एक काम की सीख उन्होंने दी। रहीम जी कहते हैं कि हमें अपने मन का दुख स्वयं तक ही रखना चाहिए। लोग खुशी तो बांट लेते हैं, परंतु जब दुख की बात आती है तो वे आपका दुख तो सुन लेते हैं, लेकिन उसे बांटते नहीं हैं, ना ही उसे कम करने का प्रयास करते हैं, बल्कि इसका विपरीत वो आपकी पीठ पीछे उसका मजाक बनाते हैं। तीसरे दोहे में वह शिक्षा देते हैं कि एक बार में एक ही काम करना चाहिए, नहीं तो हमारे सारे काम अधूरे हो जाते हैं। अगर हम एक काम बीच में छोड़ देंगे, दूसरा करने लग जाएंगे तो वो भी पूरा नहीं होगा और दूसरा काम भी पूरा नहीं होगा। जिस तरह से किसी पौधे को फल फूल देने लायक बनाने के लिए हमें उसकी जड़ों में पानी डालना पड़ता है, हम उसके तने या पत्तों पर पानी डाल करके फल प्राप्त नहीं कर सकते हैं, उसी तरह से हमें प्रभु का ध्यान करना चाहिए और यही हमें मोक्ष देगा। फिर रवि रहीम जी कहते हैं कि राम जी को जब वनवास मिला था तो उन्हें चौदह वर्षों का वनवास मिला था और वे चित्रकूट जैसे घने जंगल में रहने के लिए बाध्य हो गए थे। रहीम जी कहते हैं कि इतने घने जंगलों में वही रह सकता है जो किसी विपदा में हो, नहीं तो ऐसी परिस्थिति में कोई भी अपनी मर्जी से रहने नहीं जाएगा। फिर वो कहते हैं कि दोहे की महत्ता क्या है। दोहे के चंद शब्दों में ढेर सारा ज्ञान होता है। हम जैसे अभी दोहे पढ़ रहे हैं, उसमें क्या होता है, जीवन की बहुत महत्वपूर्ण सीख हमें दी जाती है। जिस तरह कोई नट कुंडली मार करके खुद को छोटा कर लेता है, नटबाजी का खेल आपने देखा होगा, और उसके बाद वह ऊंचाई पर जा कर के छलांग लगा देता है, उसी तरह से एक दोहे में वह गुण होता है जो हमें छोटी सी बात का बहुत बड़ा ज्ञान दे जाता है।
रहीमदास जी फिर कहते हैं कि वह कीचड़ का थोड़ा सा पानी भी धन्य है, जो कीचड़ में होने के बावजूद भी कितने सारे कीड़े मकोड़ों की प्यास बुझा देता है। वहीं दूसरी ओर समुद्र का पानी किसी की भी प्यास नहीं बुझा सकता, हालांकि मात्रा में वह ज़्यादा होता है। इसी तरह से गरीब के बारे में कहा कि जिसके पास धन नहीं होने के बाद भी वह दूसरों की मदद कर सकता है, और अमीर व्यक्ति होता है उसके पास बहुत सारा धन होता है, लेकिन वह किसी की मदद नहीं कर सकता है। नेक्स्ट जो दोहा है नाद रीझी तन देत, इसमें कवि कहता है कि स्वार्थी मनुष्य और पशु से भी वह खराब होता है। हिरन एक पशु होने पर भी मधुर ध्वनि से मुग्ध होकर के शिकारी पर अपना सब कुछ न्योछावर कर देता है। जैसे कोई मनुष्य कला से प्रसन्न हो जाए फिर वह धन के बारे में नहीं सोचता, बल्कि जो कलाकार होता है उस पर सारा धन न्योछावर कर देता है। परंतु कुछ मनुष्य पशु से भी बदतर होते हैं। वे कला का लुत्फ तो उठा लेते हैं, मजा तो ले लेते हैं, परंतु उसके बदले में कुछ भी नहीं देते हैं। बिगड़ी बात बने नहीं, इसमें रहीम जी हमें जीवन की शिक्षाएं देते हैं। कहते हैं कि हमें हमेशा कोशिश करते रहना चाहिए कि कोई बात बिगड़े नहीं। जिस प्रकार अगर एक बार हमारा दूध फट जाए तो लाख कोशिशों के बाद हम उसमें माखन नहीं बना सकते, वैसे ही कोई बात बिगड़ जाए तो उसे हमें संभाल लेना चाहिए। रहीमन देखी बड़े इनको, इसमें हमें जो ज्ञान दिया है उसे हमेशा याद रखना चाहिए। ये पूरी ज़िंदगी हमारे काम आएगा। रहीम के अनुसार हर वस्तु और व्यक्ति का अपना महत्व होता है, चाहे वह बड़ी हो या छोटी हो। हमें कभी भी किसी बड़े व्यक्ति या वस्तु के लिए छोटी वस्तु की उपेक्षा नहीं करनी चाहिए, उसका अपमान नहीं करना चाहिए। जहाँ सुई का काम होता है वहाँ पर तलवार कोई भी काम नहीं कर पाती है। नेक्स्ट कविता में रहीमन निजी संपत्ति बिना, इसमें कवि कह रहे हैं कि जब मुश्किल समय आता है तो हमारी खुद की संपत्ति ही हमारी सहायता करती है, यानी कि हम खुद की सहायता खुद करते हैं, दूसरा कोई भी व्यक्ति हमें उस मुश्किल से बाहर नहीं ला सकता। जिस प्रकार पानी के बिना कमल के फूल को सूर्य के जैसा तेजस्वी भी नहीं बचा पाता और वह मुरझा जाता है, उसी तरह बिना संपत्ति के मनुष्य का जीवन निर्वाह हो पाना मुश्किल है। खुद का धन है वही काम आता है।
फिर रहीमन पानी राखिए, इसमें जीवन में जल का महत्व उन्होंने बताया है। हमेशा पानी को बचा करके रखना चाहिए क्योंकि ये सबसे कीमती होता है। बिना पानी के हमें ना मोती में चमक मिलेगी, ना हम जीवित रह पाएंगे। यहाँ पर मनुष्य के संदर्भ में भी उसने पानी की तुलना की है। जिस तरह पानी के बिना मोती की चमक चली जाती है, उसी तरह से मनुष्य की मान मर्यादा नहीं रहेगी तो उसकी समाज में प्रतिष्ठा भी चली जाती है। प्रतिष्ठा की चमक जो होती है वह चली जाती है। यह हमारे थे रहीम जी के दोहे।